कहानी दुराचारी, लेखिका सुभद्रा कुमारी चौहान। पंडित राम सेवक के हाथ से सुमरनी गिर पड़ी। वह झल्लाए से उठकर पूजा की कोठरी के बाहर बारामदे में चले आए। बारामदे से गाना साफ साफ सुनाई पड़ने लगा। मुंशी दयाशंकर के तिमंजिले पर से कोई कोकिल कंठी गा उठी, नीर भरन कैसे जाऊं। सचमुच गीत बहुत ही मधुर और गान का ढंग आकर्षक था। पंडित राम सेवक लाख प्रयत्न करके भी माला जपने में सफल न हो सके। जब राम नाम का गढ़ इस गीत के सामने टूट ही पड़ा, तब पंडित जी सुमरनी एक तरफ रखकर बारामदे में एक स्टूल खींचकर बैठ गए। दयाशंकर की कोठी की तरफ मुंह करके वे संगीत का सुख लेने लगे। गायिका गा रही थी, डगर चलत मोसे रार करत है, बहिया पकड़ मोरी ढीठ कन्हाई। पंडित जी संगीत इतने तन्मय होकर सुन रहे थे कि वे अपने पड़ोसियों का आना भी न जान सके। उनकी तंद्रा तब टूटी जब उनके पड़ोसी किशन ने उनके कंधे पर हाथ धरते हुए पूछा, पूजा हो गई पंडित जी? पंडित जी खिसियाते से बोले, कहाँ की पूजा कहाँ का पाठ भाई, जब से यह पड़ोसी आया है तब से सुबह को गाना, शाम को गाना, दोपहर को गाना, गाना छोड़कर जैसे उसे कोई काम ही नहीं है। रेडियो तो रेडियो, अब एक नया तूफान और खड़ा किया है। जीवन बोला, भाई हो कुछ भी, बुरा हो चाहे भला, पर मोहल्ले में एक जान सी आ गई है। और सच बताओ तो यह गाना मुझे बुरा नहीं लगता पंडित जी, कह के वह मुस्कुराया। पंडित जी तिलमिला से उठे, बोले, हाँ तुम्हें क्यों ना अच्छा लगे, मुंशी दयाशंकर की कोठी पर तुम्हारी शाम जो कट जाया करती है। बड़े आदमी के साथ उठते हो बैठते हो, पान सिगरेट ऊपर से मुफ्त, पर यहाँ तो इस गाने बजाने के मारे पूजा पाठ धर्म कर्म सब डूबा जा रहा है। डॉक्टर कामता प्रसाद बोले, अरे भाई माना कि गाना बजाना बुरा नहीं है, पर सब बात समय पर ही अच्छी लगती है। हर घड़ी गाने बजाने से तो भाई मोहल्ला सचमुच में बर्बाद हुआ जा रहा है और बच्चे बिगड़े जा रहे हैं। किशन बोला, किसके बच्चे बिगड़े जा रहे हैं डॉक्टर साहब, कोई उदाहरण की तरह बताइए ना। डॉक्टर साहब खींच उठे, बोले, लो अब तुम मुझे क्रॉस एग्जामिन करने लगे। ये जो आज तिमंजिले पर वैश्या बुलाकर गवा रहा है ना, तो आज बच्चे देखते नहीं है क्या, और उन पर इसका कुछ बुरा असर पड़ता है कि नहीं? पंडित जी जोर से बोले, पड़ता क्यों नहीं है, जरूर बुरा असर पड़ता है। सच कहता हूँ, मेरा बस चले तो ऐसे दुराचारी को गोली से उड़ा दूं।
डॉक्टर साहब बोले, मेरे मन में भी यही आता है, पर क्या करूं? अरे भाई, रुपया पैसा है तो जमीन जायदाद खरीद लो, मंदिर बनवा दो, धर्मशाला बनवा दो, कुछ धर्म के नाम पर खर्च कर दो। यह क्या कि सारा पैसा बस नाच गाने में फूंक दिया जाए? फिर स्वर को धीमा करके बोले, और भाई शाम को आठ बजे के बाद तो वह सदा शराब के नशे में ही रहता है। ऐसा दुराचारी तो कहीं देखा ही नहीं। उसकी तो छाया भी छूना पाप है। धर्म कर्म से दूर सदा पाप में ही डूबा रहता है। पंडित जी ने जीवन की ओर देखा, फिर बोले, न भाई ऐसी बात तो जीवन भैया के सामने न करो। जीवन भैया की शाम तो प्रायः वहीं कटा करती है, और कौन जाने घूंट दो घूंट चढ़ा भी जाते हो तो कोई आश्चर्य की बात तो नहीं। संगीत का असर तो पड़ता ही है। बात अधूरी रह गई। इसी समय फटे चीथड़ों में लिपटी हुई एक स्त्री अत्यंत दुर्बल, किसी प्रकार अपने तन को ढके, एक बीमार बच्चे को कंधे से लगाए वहां आ पहुंची। बच्चे को वहीं सुलाकर वह दोनों हाथ जोड़कर धरती पर माथा टेक कर बोली, पंडित जी पैरों पड़ती हूँ, ताला खुलवा दीजिए, लड़का बहुत बीमार है, परदेश में कहाँ जाऊं? कल परसों तक किराया जरूर दे दूंगी, आज कहीं नहीं मिला। पंडित जी उसे झिड़कते हुए बोले, जब तक किराया नहीं लाएगी ताला नहीं खुलेगा। आज कल करते करते पंद्रह दिन तो हो गए, जा निकल जा, नहीं तो ठोकर मारकर निकलवा दूंगा। स्त्री फिर गिड़गिड़ाई, लड़का ठंड के मारे मर जाएगा मालिक, ओढ़ने बिछाने का कपड़ा सब भीतर बंद है, आपके ही जिलाने से जीते हैं मालिक, दया करें। पंडित जी ने उसे और एक जोर की झिड़की दी, बोले, जा अभी निकल जा यहां से, तेरा और तेरे बच्चे का मैंने ठीका नहीं ले रखा है, मरे या जिए, जब तक किराया नहीं लाती कंपाउंड के भीतर पैर मत रखना। स्त्री रोती हुई अपने बीमार बच्चे को उठाकर बाहर चली गई। न जाने क्या सोचकर जीवन भी उसी स्त्री के पीछे उठकर चला। शायद एक गरीबिनी के प्रति इतनी कठोरता उससे सही नहीं गई। जीवन के जाते ही पंडित किशन और डॉक्टर साहब की तरफ मुखातिब होकर बोले, बदमाश है साली, जब तक इनके साथ इस तरह पेश ना आओ किराया देते ही नहीं। यह नहीं कि इनके पास नहीं है, पर देने की नीयत नहीं है। रोज चाय पीती है, दूध शक्कर के लिए पैसे आ जाते हैं, पर किराया देने के लिए सदा यही रोना रहता है। किशन के अंदर जैसे कुछ दुख सा रहा था, वह कुछ बोला नहीं। डॉक्टर साहब, हाँ रीवा वाले बदमाश होते ही हैं, कहकर चुप हो गए। वे भी मकान मालिक थे, किराए वसूली में उन्हें भी अड़चन आती थी और प्रायः यही होके रहता था। जब मजदूर अपना ताला बंद करके मजदूरी करने चले जाते, तब उन गरीब मजदूरों के कमजोर तालों पर इन मकान मालिकों के मजबूत ताले पड़ जाते थे। और जब तक मजदूर, फिर वह स्त्री हो चाहे पुरुष, किराए की रकम लाकर न दे दे, मकान का ताला नहीं खुलता था। फिर वह रकम चाहे चोरी करके लाए चाहे अपने आप को बेचकर।
यदि किसी भी प्रकार किराए की रकम वह नहीं जुटा पाता तो चाहे बरसात हो, चाहे सर्दी, उस गरीब को आसमान की छाया के नीचे ही रहना पड़ता। किशन और डॉक्टर साहब उठकर जाने को ही थे कि एक और दुबला पतला बूढ़ा व्यक्ति तिलक लगाए लाठी के सहारे आकर खड़ा हो गया। डॉक्टर साहब और किशन के सामने कहने में कुछ संकोच का अनुभव करते हुए भी न जाने क्या सोचकर बोला, मालिक आज बड़ी आफत में पड़ गया हूँ, दस रुपयों की बहुत ज़रूरत है। बहू को बाल बच्चा हुआ था, बुखार आ गया था, अब हवा लग गई है तो अर्र बर बकती है, बहुत गाफिल है। मेम आई थी देखने को, दस रुपये की दवा लिख कर गई है। आज का काम चला दो मालिक, आपका ही भरोसा है। पंडित जी ने बूढ़े की ओर घूर कर देखा और बोले, कोई जेवर लाए हो दीनू पंडित या वैसे ही रुपया लेने आ गए हो? अभी तो पहले के ही रुपये पड़े हुए हैं, एक ढेला ब्याज तक नहीं मिला। दीनू सिटपिटा सा गया, बोला, जेवर वेवर हम गरीबों के पास कहाँ है मालिक? आप सहारा न देंगे तो वह मर जाएगी मालिक, आप ही उसे जिलाइए, जिंदगी भर आपकी गुलामी करूंगा मालिक। पंडित जी झिड़कते हुए बोले, जेवर नहीं था तो फिर क्यों हाथ झुलाते हुए चले आए? जाओ अपना रास्ता नापो और सुन लो, पिछला रुपया ब्याज के साथ सात दिन के अंदर नहीं चुका दिया तो अदालत के जरिए वापस करूंगा, समझे? बूढ़ा दीनू हताश होकर चला गया। पंडित जी खींच कर बोले, सुबह से शाम तक यह साले रुपया ही मांगने आते हैं, लौटाने के वक्त जान पर आती है। किशन और डॉक्टर साहब नमस्ते करके चले गए। उनके मन में क्या था कौन जाने। इस घटना के कई दिनों बाद पंडित खेत पर जा रहे थे। रास्ते में मिल गए जीवन और किशन। पंडित जी ने पूछा, कहीं गए थे क्या जीवन भैया? दिखे नहीं इधर कई दिनों से? किशन तुम भी नहीं आए? रामायण भागवत रोज शाम को हुआ करती है, तुम लोगों के बिना सूना सूना लगता है भाई, आ जाया करो। धर्म की वार्ता से इतनी दूर क्यों रहते हो? असर पड़ने लगा है क्या पड़ोसी का? किशन चुप रहा, पर जीवन बोल उठा, पंडित जी रामायण भागवत और पूजा पाठ से फायदा ही क्या अगर हम आदमी को आदमी न समझ सके? मैं तो रामायण भागवत का पाठ नहीं करता, पर आदमी को आदमी समझता हूँ। भगवान मंदिरों में नहीं, हम और आप गरीबों में हैं। पर किराए के लिए उस दिन जो कुछ आपने उस गरीब स्त्री के साथ किया ना, वो उचित नहीं था। पंडित जी हंस पड़े, बोले, जीवन यही तो तुम भूल करते हो। अगर मैं कहूं कि उस घटना के घंटे भर बाद ही उस स्त्री ने किराए के रुपए लाकर दे दिए, तब तो तुम विश्वास करोगे ना कि वह झूठ बोलती थी और उसके साथ वही बर्ताव होना चाहिए था जो मैंने किया था। किशन बोला, वह स्त्री और दीनू पंडित दोनों आपको रुपए दे गए, क्यों?
पंडित जी सगर्व बोले, दे कैसे न जाते, मैंने अदालत की जो धमकी दी थी, यह सब साले इसी लायक हैं। जीवन बोला, पर पंडित जी, इन दोनों आफत के मारे गरीबों को उसी दुराचारी दयाशंकर से मैंने ही रुपये दिलवाए थे और तब कहीं जाकर वह इस कष्ट से छुटकारा पा सके। नहीं तो अब तक धन्नों के बच्चे और दीनू की बहू का न जाने क्या हाल हुआ होता। शायद दीनू तो अदालत के चक्कर काटता होता और धन्नो धन्नो तो बच्चे को दफना चुकी होती। परंतु एक दुराचारी ने उन्हें उबार लिया। मेरी राय में तो आप सरीखे सदाचारियों से यह दुराचारी कहीं अच्छा। धन्यवाद। कहानी कैलाशी नानी, लेखिका सुभद्रा कुमारी चौहान। पता नहीं मेरी कैलाशी नानी अब इस संसार में है भी कि नहीं, परंतु उनकी स्मृति इतनी ताज़ा है कि आज भी कैलाशी नानी वही अपनी मैली घुटने के ऊपर तक की धोती और फटी हुई मिर्जई पहने, बगल में रोटी और नमक की पोटली संभाले और हाथों में गाय को हाँकने के लिए डंडा लिए न जाने कितनी बार आंखों के सामने घूमती हुई दिख जाती हैं। वह गवार अनपढ़ स्त्री, जिसे अक्षर का ज्ञान भी न था, सहज ही भुला देने योग्य न थी। मेरी नानी न होकर भी वह मेरी नानी थी। मेरे मामा के गांव में मामा के घर से हटकर उनका छोटा सा झोपड़ा था, लिपा पुता साफ। उस झोपड़े में न तो कोई दरवाज़ा था जो कभी बंद हो सके और ना ही कोई दूसरा सामान। बर्तनों के नाम पर मिट्टी के कुछ ठीकरे थे और बिस्तर की जगह थोड़ा सा पुआल पड़ा था। यही मेरी कैलाशी नानी की गृहस्थी थी। पड़ोसी ही उनके परिवार वाले और गांव के बच्चे उनके परमेश्वर। हाँ, तो मेरी कैलाशी नानी उस गांव में रहने वालों के जानवर चराने ले जाया करती थी। उस गांव में करीब चालीस घर थे और प्रत्येक घर से एक सेर अनाज चराई में मिल जाया करता था। कैलाशी नानी की यही जीविका थी। इसी में कैलाशी नानी का दान पुण्य सब हो जाया करता था और इसी अनाज को बदलकर उन्हें रोज के व्यवहार के लिए नमक, मिर्च, मसाला भी लेना पड़ता था। पैसे तो गांव वालों को वैसे ही बड़ी कठिनाई से देखने को मिलते हैं। कैलाशी नानी की तरह गरीबिन को पैसे का दर्शन दुर्लभ होना ही चाहिए। इस प्रकार जीवन बिताकर भी कैलाशी नानी दुखी न थी। वे सदा प्रसन्न और हंसती रहती थीं, दूसरों की सेवा के लिए तत्पर रहती। आधी रात को भी बुला लो, वह तुम्हारा काम कर देंगी और तुमसे किसी प्रकार की आशा भी न रखेंगी। जाड़े के दिन शुरू थे। एक दिन मामा के गांव से एक आदमी संदेशा लेकर आया कि मामा ने माँ और बच्चों को बुलवाया है। जब तक माँ ने मामा के घर चलने की तैयारी न कर डाली, तब तक हम भाई बहनों ने उन्हें तंग कर डाला। सबसे बड़ा भाई मैट्रिक में था, इसलिए उसे छोड़कर हम सभी भाई बहनों को लेकर आखिर एक दिन माँ मामा के घर आ गई। माँ के साथ आने वाले भाई बहनों में मैं सबसे बड़ी थी। मेरी उम्र दस ग्यारह वर्ष की थी।
हम भाई बहनों को मामा के घर में और तो कुछ अच्छा न लगता था, पर मामा के घर से सौ फुट दूर एक नदी बहती थी। उसमें नहाने और कैलाशी नानी के साथ ढोर चराने के लिए जाने में बड़ा आनंद आता था। कैलाशी नानी जिस जगह ढोरों को ले जाती थी, वहाँ दूर तक जहाँ तक दृष्टि जाती, सब हरा ही हरा दिखाई पड़ता। दूर दूर तक आम, पीपल और ढाक के वृक्ष थे। इनकी छाया में हम दोपहर को आराम करते। गांव के छोटे बच्चों का झुंड नानी के नेतृत्व में ढोर चराने निकल जाता। वहाँ केवल ढोर ही न चराए जाते थे, वहाँ कहानियाँ भी कही जाती थीं, पहेलियाँ भी पूछी जाती थी और कभी-कभी रामलीला का खेल भी खेलते थे। हम भाई बहनों को इस ग्रामीण जीवन में बहुत सुख मिलता था। एक भाई बहुत छोटा था, वह तो माँ के साथ ही रहता था। हम तीन भाई बहन प्रायः रोज कैलाशी नानी के साथ जंगल में भाग जाते। मुझे याद है, हम लोग घर के अच्छे से अच्छे भोजन को यह कहकर छोड़ देते थे कि यह अच्छा नहीं बना, और सच ही वह अच्छा भी न लगता था। कैलाशी नानी की जंगल में सूखी रोटियां नमक या कभी चटनी के साथ खाने में जितना स्वाद आता था, उतना स्वाद कभी किसी भोजन में नहीं आया। रोटियां भी गेहूं की नहीं, न जाने किस तरह के अनाज मिलाकर बनाई जाती थीं। कैलाशी नानी को हर घर से एक ही तरह का अनाज थोड़े ही न मिलता था। कहीं गेहूं, कहीं जौ, कहीं ज्वार, मक्का, उड़द, मूंग, अरहर सब मिलाकर इकट्ठा कर देती और रोज आवश्यकता अनुसार किसी की चक्की से पीस लाती और दूसरे दिन के लिए रोटियां सेक कर रख देती। यही उनका प्रतिदिन का आहार था। यही रोटियां वह सबको खिलाती और हम लोग बड़े स्वाद से खाते थे। कभी-कभी गांव के दूसरे बच्चे नदी में धोती फैलाकर मछली भूनते। उस दिन कैलाशी नानी रोटी भी नहीं खाती, सत्तू खाकर ही सो रहती। इसी प्रकार एक दिन हम लोग कैलाशी नानी के साथ हार पर गए थे। उस दिन कैलाशी नानी ने राजा रानी की कहानी सुनाई थी। राजा की एक राजकुमारी थी, बड़ी सुंदर और बड़ी नेक। किंतु एक दिन जब वह नदी पर नहा रही थी, तब परियों के देश के राजा का राजकुमार आया और राजकुमारी को घोड़े में बैठाकर ले भागा। कहानी सुनने के बाद कलेवा से पहले हम लोग बड़ी देर तक नहाते थे और तैरते थे। पानी बहुत गहरा न था, पर साफ था। नदी में नहाने का प्रलोभन ही हमें रोज यहाँ घसीट लाता था। हाँ, तो उस दिन नहाते नहाते मुझे यही डर लग रहा था कि कहीं परियों के देश का राजकुमार ना आ जाए। वहाँ राजकुमार तो ना आया, परंतु जब नहा धोकर लौटी तो देखा कि कैलाशी नानी के पास कोई बैठा है। कपड़े जरा साफ सुथरे थे। मैं डरी कि कहीं यह वही राजकुमार तो नहीं। फिर घबराकर दूर तक नजर दौड़ाकर देखा, कहीं कोई घोड़ा भी नहीं दिखा। मैं बेफिक्र हो गई कि यह राजकुमार नहीं है, वह होता तो घोड़ा जरूर होता।
बाद में कैलाशी नानी से मालूम हुआ कि वह गांव का जमींदार है और कैलाशी नानी को हर महीने ढोर चरवाई में पांच सेर अनाज देता है। वह वहीं हम लोगों के पास ही पीपल के पेड़ की जड़ में बैठ गया और हम सब भाई बहनों के बारे में कैलाशी नानी से बातचीत करने लगा। जब उसे मालूम हुआ कि अभी तक मेरी शादी नहीं हुई है तो उसे बड़ा आश्चर्य हुआ, क्योंकि गांव में तो उस समय लड़की के पैदा होते ही ब्याह की बातचीत हो जाती थी और तीन चार साल होते होते उसका ब्याह भी हो जाता था। उसने स्वर को धीमा करके कैलाशी नानी से कहा कि क्या कुल में कोई दाग है जो इतनी बड़ी लड़की अब तक कुंवारी है? कैलाशी नानी ने कहा कि नहीं भैया, कुल में दाग वाग कुछ नहीं है, बड़े आदमी हैं, लड़के लड़की सभी पढ़ते हैं। यही बेटिया रामायण बाँच लेती है, अंग्रेजी पढ़ती है, जब पढ़ लेगी तब लायक वर देखकर ब्याह कर देंगे। वह जमींदार जितनी देर तक बैठा रहा, बार बार हमें ही देखता रहा। दूसरे दिन जब कैलाशी नानी ढोर ढीलने आई तो छोटे भाई बहन अभी तक सोकर नहीं उठे थे, इसलिए मैं अकेली ही नानी के साथ निकल आई। कलेवा करने के पहले हम सब बच्चे फिर नदी पर नहाने गए। जब हम जा रहे थे तभी वह जमींदार फिर आया। वह कैलाशी नानी को बड़ी देर तक कुछ समझाता रहा। उसे कैलाशी नानी ने हाथ जोड़कर कुछ अस्वीकार किया। जमींदार ने कुछ न सुनकर नानी के पल्लू में जबरदस्ती कुछ बांध दिया। हम लोग भी रोटी खाने आए, पर कैलाशी नानी रोज की तरह खुश न थी। उनके चेहरे पर आज एक अलग तरह की उदासी थी जो छिपाए न छिपती थी। उन्होंने हमें खिलाया पिलाया और फिर कहानी सुनाने बैठी, किंतु कहानी में उनका मन न लगा। अन्य दिनों की तरह जब मैं बच्चों के साथ ढोर हाँकने जाने लगी तो उन्होंने मुझे जाने न दिया। उन्होंने मुझे अपने पास ही बिठा कर रखा। मैंने जिद की तो मुझे डांट भी दिया। शाम हो चुकी थी। माँ तुलसी के पास दिया जला रही थी। कैलाशी नानी छिपती हुई सी माँ के पास आई और इशारे से बुलाकर अलग कमरे में ले गई। उन्होंने माँ से कहा कि वह अपने बच्चों समेत जल्दी से जल्दी अपने घर वापस चली जाएं, कारण कि वह जमींदार हम दोनों बहनों को अपने नालायक पुत्रों की वधू बनाना चाहता है। जमींदार का मेरे मामा से बहुत दिनों से बैर चला आ रहा था। शायद वह अपने इस बैर का बदला इस प्रकार लेना चाहता है। वह चाहता है कि कैलाशी के साथ ढोर चराने जाने पर वह हम दोनों बहनों की मांग में अपने पुत्रों से सिंदूर भरवा दे। इस प्रकार हम दोनों बहनें उसकी पुत्र वधुएं बन जाएंगी। मामा जानकर भी कुछ न कर सकेंगे। इस काम में वह कैलाशी नानी की सहायता लेना चाहता था, इसलिए दस रुपये उनके पल्लू में जबरदस्ती बांध दिए थे। चालीस रुपये काम पूरा हो जाने पर देने का वादा किया था।
कैलाशी नानी ने शपथ लेते हुए वह दस रुपये कमर से निकालकर माँ को दिखाए और फिर बोली, बिटिया झूठ नहीं कहती, मेरे पास तो दस पैसे भी नहीं हैं, फिर ये दस कलदार कहाँ से आए? ये उसी अधर्मी ने बांध दिए हैं। तुम बिटिया को लेकर चली जाओ, जिस गांव का जमींदार इतना अधर्मी है उस गांव में तुम फिर कभी ना आना। बिटिया का शादी ब्याह करके ससुराल भेजकर ही फिर आना। कैलाशी ने यह भी कहा कि वह हमारे जाते ही इन रुपयों को जमींदार के आगे फेंक देगी, अधर्म का पैसा वह कभी स्वीकार न करेगी। मुझे याद आया कि एक दिन एक इकन्नी लेकर मैं नानी के पास चली गई थी और कैलाशी नानी ने मुझसे वह लेकर बहुत संभाल कर रख ली और शाम को लौटकर वह माँ को वापस कर दी। माँ ने जब वह इकन्नी उन्हीं को वापस दे दी तो कैलाशी नानी के चेहरे से ऐसा भाव टपक रहा था जैसे उन्हें कहीं का खजाना मिल गया हो। कई बार इकन्नी को उलट पुलट कर देखने के बाद कैलाशी नानी ने उसे कमर में खोस लिया। जाते समय माँ को जाने कितने आशीर्वाद देते हुए वह गई थी। वही कैलाशी नानी आज कमर में दस कलदार बांधे थी। कल जरा सी बात पर चालीस रुपए और मिलने वाले थे, पर कैलाशी नानी अधर्म का पैसा नहीं लेना चाहती। उन्होंने कहा कि अगले दिन वह हमें वहां से भेजे बिना ढोर चराने नहीं जाएगी और जमींदार के रुपए उसके दरवाजे पर जाकर फेंक देगी। फिर चाहे वह महीने के पाँच सेर अनाज बंद ही क्यों न कर दे, कैलाशी किसी से डरती नहीं। वह कहीं भी जाकर ढोर चराकर पेट पाल लेगी। माँ उनकी बातों पर विश्वास ही नहीं कर पा रही थी। कोई कैसे उनकी पुत्रियों की मांग में सिंदूर भरकर घर में रख लेगा? मेरे पिताजी प्रसिद्ध वकील हैं, वे जमींदार को जेल खाने की हवा खिला सकते थे। फिर भी माँ कैलाशी नानी के आग्रह को टाल न सकी। दूसरे ही दिन हमें लेकर वह घर चली आई। तब से आज तक कैलाशी नानी का हमें कोई समाचार नहीं मिला। धन्यवाद।